ओ हर हर महादेव प्रियभक्तों आप सभी का परमार्थ चैनल पर स्वागत है आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि किन मंत्रों द्वारा पूजन के बाद प्रशाद देना चाहिए क्योंकि यह प्रतेक पूजन में परम आवश्यक हैं इसलिए आपको जानना जरूरी है यदि आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि यह चैनल आपको शम्पूर्ण करमकांड की जानकारी प्रदान करेगा विलाइकन भी दबाईए ताकि जो भी हम वीडियो अप्लोड करें सबसे पहले आपको प्राप्त हो आईए जानते हैं किन मंत्रों द्वारा प्रशाद देना चाहिए ओम पुनस्त्वादित्यारुद्रावासावासामिंधातांपुनरब्रम्हाडो वाशुनित्यग्याईहि गृते नत्वं तनवं वरधायस्वासत्याहासंतुजजमानस्यकामाहां दीरगायुस्त ओखधेखनितायस्म्याईचत्वाखनाम्याहम्मा अधोतुवं दीरगायुरभूतुवासातवल्साविरोहतात स्रीरवर्चष्व मायुष्यमारूग्यमाविधाक्षोभमानम्महियते धनम्धान्यम्पसुंबहु पुत्रलाभं सतसंबत्सरंदीरगमायुहु मंत्रारथाह सभलाह संतु पूणाह संतु मनुरथाहु सत्रुणाम बुधिना सोस्तु मित्राडामुदयस्तव। ओम पूर्णमदहा पूर्णमिदम पूर्णात पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय। पूर्णमे वावशिश्यते ओम शांति ही। शांति ही। इन मंत्रों द्वारा प्रशाद देना चाहिए। इन मंत्रों को याद भी जरूर करना चाहिए। इसके लिए आप हमारे वीडियो को जाद जाद देखें। आपको याद भी हो जाएगा। और इसमें से आप एक भी स्लोग भी बोल सकते हैं ऐसा नहीं है कि ये सारे ही स्लोग बोलने हैं आप एक स्लोग को भी याद करके बोल सकते हैं और जो हमारे अगले वीडियो आने वाले हैं उनके लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए धन्यवाद